हेलो स्टूडेंट, मैं भानु तिवारी स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम स्टार्ट करेंगे chemistry, introduction of chemistry. ठीक है, chemistry का introduction ये आपसे क्लास सिक्स सिक्स से है and nine tenth eleven twelfth के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले अगर हम chemistry पढ़ें तो हमें उसका introduction, जहाँ से chemistry मेन स्टार्ट होती है वो चीज़ें हमें याद होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम किसी भी government job की तैयारी कर रहे हैं, group D, NTPC, railway and other किसी भी जॉब की तैयारी कर रहे हैं जहाँ पे chemistry इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ से हमारी मेन क्वेश्चन यहाँ से क्रिएट किए जा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं introduction और chemistry के साथ। ठीक है, introduction of chemistry कुछ यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, सबसे पहले हमारा chemistry नाम नहीं था। ठीक है, chemistry होने से पहले क्या था? chemistry होने से पहले था एल्केमिस्ट। जब chemistry नाम नहीं दिया गया था, सबसे पहले जब खोज हुई एल्केमिस्ट, ठीक है, एल्केमिस्ट नाम दिया गया था। इसमें क्या हुआ, हमारे मेटल एंड नॉन मेटल, धातु और अधातु, मेटल एंड नॉन मेटल को खोजा गया था। यहाँ पे क्या हुई थी एल्केमिस्ट में, not metal and non metal की क्या हुई थी, खोज हुई थी। एंड नॉन मेटल और मेटल की क्या कराई गई थी, रिएक्शन। ठीक है, रिएक्शन या अभिक्रिया कराई गई थी। ठीक है, सबसे पहले हमारे धरती पर क्या था कि धातु और अधातुएं खोजी गई। सबसे पहले क्या की गई, धातु और अधातुएं खोजी गई और उनके बाद उनकी क्या कराएगी, अभिक्रियाएं कराएगी कि ताकि यह कोई नया पदार्थ बनाता है या नहीं बनाता है। सबसे पहले क्या की गई, हमारी खोजें की गई। उसके बाद एल्केमिस्ट होने के बाद भी इसको chemistry का नाम प्रदान किया गया। ठीक है, इसको chemistry का नाम दिया गया। ठीक है, तो chemistry में सबसे पहले, chemistry में सबसे पहले आता है, सबसे पहले आता है हमारा स्टेट्स ऑफ मैटर, पदार्थ की अवस्थाएं। ठीक है, सबसे पहले आता है हमारा पदार्थ की अवस्थाएं। ठीक है, तो कोई भी पदार्थ है, कोई भी अगर हमारा पदार्थ है वो छोटे छोटे एलिमेंट, छोटे छोटे तत्वों से मिलकर बना होता है। अगर हम इंसान की बात करें तो वो क्या बना है, पांच तत्वों से। ठीक है, इंसान क्या बनता है, पांच तत्वों से मिलकर बना है। ये पांच तत्व कौन से होते हैं, लिख देते हैं। ठीक है, पांच तत्व कौन कौन से होते हैं, क्षिति, जल, पावक एंड गगन एंड समीर, ठीक है। धरती है हमारा, पानी है, आग है, हवा है, आग, आसमान है और हवा है। इन पांच तत्वों से क्या बना है, एक इंसान का शरीर बना है। तो हर पदार्थ, यहाँ तक कि इंसान का शरीर भी पांच तत्वों से मिलकर बना है एंड अंत में इन पांच ही तत्वों में इसे विलीन हो जाना है, इन पांच ही तत्वों में विलीन हो जाना है, ठीक है। इन पंच तत्वों में क्या हो जाता है, विलीन हो जाता है। तो सबसे पहले, ठीक है, तो इन्हीं चीजों से हमारे क्या हुई थी, एक तत्वों से, तत्वों से मिलकर एक पदार्थ की शुरुआत हुई थी। तत्वों से मिलकर ही क्या बना, एक पदार्थ बना। अगर हम पदार्थ की अवस्थाएं देखें तो पदार्थ की कितनी अवस्थाएं हैं, तो पदार्थ की अवस्थाएं थी तीन, ठीक है। पदार्थ की तीन अवस्थाएं, ठोस, द्रव, gas, solid, liquid and gas, तीन फॉर्म होती हैं मैटर की, ठीक है। मैटर की हमारी कितनी फॉर्म होती है, मैटर है, मैटर की तीन फॉर्म होती है, ठोस, द्रव, गैस या सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। तीन फॉर्म में हमारा क्या होता है, पदार्थ पाए जाते हैं। एंड मानव सभ्यता में, अगर मानव सभ्यता की बात करें तो मानव सभ्यता में सबसे पहला जो पदार्थ यूज किया गया था वो था हमारा कॉपर, ठीक है। तो कॉपर से सी यू, ठीक है, कॉपर से ही सबसे पहले हमारे जो पदार्थ था सबसे पहले कौन यूज किया गया था मानव सभ्यता में। जब मानव सभ्यता का विकास हुआ, हुआ था तो सबसे पहले कॉपर का यूज किया गया था, ठीक है। अगर हम सॉलिड में देखें तो सॉलिड में हमारी आसपास बहुत सारी वस्तुएं रखी हैं, लिक्विड में भी, गैस में भी, ठीक है। तो हमारे तीनों मैटर हमारी प्रकृति में पाए जाते हैं। एंड फोर फाइव, फोर और फोर फाइव, ये इस पांच तरीके के मैटर है। इसके बाद फोर और फाइव की भी खोजी प्लाज्मा और बीसी, ठीक है, दो टाइप के मैटर और बने, लेकिन हमारे अभी सिलेबस में अभी जो है तीन मैटर है, ठीक है। तो हम पहले इन तीन तत्वों के बाद इन तीन पदार्थों के बारे में जानेंगे आज, ठीक है। तो ये जो पदार्थ है, ठीक है, ये पदार्थ है, पदार्थ क्या करता है, मेन दो बातों पर निर्भर करता है। पदार्थ है दो बातों पर निर्भर करता है। कोई भी पदार्थ क्या करता है, दो बातों पर निर्भर करता है। नंबर एक है उसका टेम्परेचर एंड नंबर दो है उसका प्रेशर, ठीक है। नंबर एक है उसका टेम्परेचर, नंबर दो है उसका, ठीक है, टेम्परेचर। ठीक है, अब टेम्परेचर पे कैसे निर्भर करता है हम ये देखते हैं। माना जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, ठीक है, अगर हम जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे जाते हैं, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से अगर हम नीचे जाएं तो हमारा पदार्थ कैसा हो जाएगा? ठोस। कैसा हो जाएगा? ठोस हो जाएगा। अगर हम जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से कुछ ऊपर बढ़ते, चार डिग्री सेंटीग्रेड, पांच डिग्री सेंटीग्रेड, तो हमारे पदार्थ की फॉर्म कैसी आ जाती है? लिक्विड। हमारा पदार्थ जलीय फॉर्म में आ जाता है। एंड अगर हम कुछ इससे ऊपर, ठीक है, कुछ इससे और ऊपर बढ़ते हैं, अगर हम hundred degree centigrade, hundred degree centigrade cross करने लगते हैं तो हमारी जो अवस्था हो जाती है वो कैसी होती है? गैसीय अवस्था हो जाती है। कैसी हो जाती है? गैसीय अवस्था हो जाती है। एंड हमने ऊर्जा संरक्षण का नियम पढ़ा है कि ऊर्जा को ना बनाया जा सकता है, ठीक है, ऊर्जा को बनाया नहीं जा सकता, उसे एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है, ना ही बनाया जा सकता है, ना ही नष्ट किया जा सकता है। इसे क्या कर सकते हैं? एक रूप से दूसरे रूप में नष्ट, एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे भी वही मेन, वही फॉल, वही रूल फॉलो होता है देखना पदार्थ के लिए कि पदार्थ क्या है। ऐसे कि पदार्थ को ना ही बनाया जा सकता है, ना ही नष्ट किया जा सकता है, इसे एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। आओ देखते हैं कैसे। ये ठोस है, माना कोई ठोस ले लो आप, इस पे भी कंडीशन फॉलो होगी, आप लकड़ी नहीं ले सकते, आप लकड़ी को जल में नहीं बदल सकते, ठीक है, लिक्विड फॉर्म में नहीं बदल सकते। माना ठोस क्या है? बर्फ है आपकी, आइस है। आप बर्फ को कुछ गर्म करेंगे, ठीक है, बर्फ को पिघलाएंगे तो क्या बन जाएगा? जल। एंड इस जल को आप हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करेंगे तो ये क्या बन जाएगा? गैस बन जाएगा। ठीक है, अब अब गैस, अब गैस है, अगर आप गैस को चेंज करना चाहें, गैस को गर्म कर, गर, गैस को अगर पानी गर्म रखा है, भाप बन के उड़ा है, गैस बन के उड़ा है, अगर उसके ऊपर ढक्कन रख दे तो नीचे क्या बनेगा? नीचे पानी बन के गिरेगा तो पानी बन जाएगा। ठीक है, यहाँ से जल में हम चेंज कर सकते हैं। एंड अगर हम जल को फ्रीज में रखें, क्या जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे के तापमान पर उसके तापमान में अंतर करें तो क्या हो जाएगा? यहाँ पे दोबारा से ये ठोस अवस्था आ जाएगी। ठीक है, ठोस, द्रव, गैस, ये तीनों अवस्थाएं क्या हो जाएंगी हमें दोबारा से तीनों अवस्थाएं हमें मिल जाएंगी। ठीक है, ठोस, द्रव, गैस दोबारा से तीनों अवस्थाएं हमें मिल जाएंगी। अतः हम कह सकते हैं कि हम क्या कर सकते हैं, पदार्थ को एक रूप से दूसरे रूप में चेंज कर सकते हैं। ठीक है, एक रूप से दूसरे रूप में चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो पदार्थ क्या है, हम पदार्थ की डेफिनेशन मिल गई कि पदार्थ को हम ना ही बना सकते हैं, ना ही नष्ट कर सकते हैं। इसे हम एक रूप से दूसरे रूप में क्या कर सकते हैं, परिवर्तित कर सकते हैं। तो ये था मेन आज का, ठीक है, introduction of chemistry, ये मेन है आपका, पदार्थ की अवस्थाएं मेन है, पदार्थ क्या है, ठीक है। आप इसे ध्यान से देखिएगा और नोट कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या है, मैं introduction है ना आपको मेन मेन मैं आपको बेसिक लेवल से सिखा रहा हूँ, ठीक है। मैं सीधे पूरी पदार्थ की अवस्थाएं लेके मैं आपको बेसिक लेवल से सिखाऊंगा इसको। एंड क्लास आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। आप चैनल पे नए हैं तो बेल आइकन जरूर प्रेस करें, क्योंकि मेरी हर क्लास अपडेट होती जाती है, जल्दी से जल्दी क्लासें आती रहती हैं, ठीक है। तो thank you.